हेलो एवरीवन, मैं अमित ठाकुर। आज की इस वीडियो में हम एक boq bid participate करके देखेंगे, क्योंकि क्या हुआ है, boq bid का पूरा प्रोसेस कंप्लीटली चेंज कर दिया गया है। पहले जो हम boq participate करते थे वो तरीका बिल्कुल अलग था, अब क्या हुआ है, boq bid का तरीका बिल्कुल चेंज कर दिया गया है, जिसकी वजह से बहुत से लोगों को परेशानियां हो रही है boq bid में पार्टिसिपेट करने में। सबसे ज़्यादा दिक्कत कहाँ हो रही है, जो एम एम आई का मेक इन इंडिया का क्लोज लगा दिया गया है boq bid के अंदर, उसको लेके सबसे ज़्यादा लोगों को दिक्कत आ रही है। तो आज की वीडियो में वही मैं बताऊंगा, इसका सोल्यूशन भी बताऊंगा कैसे क्या है मेक इन इंडिया वाला सोल्यूशन और कंप्लीट प्रोसेस कि अब आपको कैसे boq bid participate करनी है। पहले दूसरा तरीका था boq bid participate करने का, जो हम एक्सेल फाइल में अपने रेट कोड करके अपलोड कर दिया करते थे, लेकिन अब क्या हुआ है, boq bid में आपको एक्सेल फाइल अपलोड नहीं करनी होती, एक एक करके रेट कोड करना होता है और भी काफ़ी प्रोसेस चेंज हुए हैं boq bid participate करने के। तो चलिए प्रोसेस स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे हमें एक boq bid participate करनी है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले ये आपके boq bid की कॉपी है। पहले क्या होता था, सबसे बड़ा चेंज जो कर दिया है, आइटम कैटेगरी जो आपकी लिखी आती थी boq, अब boq नहीं लिखी आती, जो भी बायर सिमिलर कैटेगरी सेलेक्ट करता है boq बनाने के लिए उस कैटेगरी का नाम लिख के आता है। तो आप ये भूल जाना आप कि आपको एक्सेल पे boq लिखा हुआ दिखेगा, तो ऐसा नहीं है। देखिए है ये boq bid ही, ये देखिए ये रहा boq details, boq document detail, लेकिन है ये boq bid, लेकिन अब प्रोसेस चेंज हो गया है। पहले कुछ अलग प्रोसेस था boq का, अब कुछ अलग हो गया है प्रोसेस boq का। तो इसी को हम पूरा पार्टिसिपेट करके देखते हैं, वीडियो एंड तक देखना, क्योंकि स्किप करके भी देखोगे या आधा अधूरा देखोगे तो आप बिड पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे। बहुत से प्रोसेस चेंज हुए हैं boq bid participate करने में। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले क्या करता हूँ, मैं बिड नंबर कॉपी कर लेता हूँ और बिड को ओपन करता हूँ। ठीक है, ये मैं आ गया यहाँ पे bid R A number wise search किया, यहाँ पे ये मेरे पास बिड आ गई। ठीक है, बिड आने के बाद अब मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर पार्टिसिपेट पे क्लिक करूँगा। मैं स्टार्टिंग से आता हूँ आपका, ठीक है, टेक्निकल से, टेक्निकल से आए, यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले तो प्रोडक्ट पे पार्टिसिपेट पे क्लिक करना है। यहाँ पे पहले क्या होता था, ये सारी चीज़ें हम अपने एक्सेल में देते थे, ठीक है, एक्सेल में देते थे, लेकिन अब क्या है, आपको यहाँ पे एक एक करके सिंपली देना है कि आप मॉडल मेक कौन सा दे रहे हैं। मेक का मतलब होता है मॉडल, ठीक है, और मेक का मतलब होता है आपका कि किस ब्रांड का आप दे रहे हैं। उसके बाद उसका मॉडल कौन सा है वो बताना है आपको। एच एस एन कोड, आप एच एस एन कोड निकाल, आपको नहीं पता आप गूगल करके निकाल लो कि एच एस एन कोड क्या होता है इस प्रोडक्ट का। ठीक है, तो मैं यहाँ से एच एस एन कोड देख लेता हूँ इसका। तो इसका जो एच एस एन कोड है ये है। तो मैं क्या करूँगा, तो मैं इसका एच एस एन कोड यहाँ से ये कॉपी किया मैंने और यहाँ पे डाल दिया। आपके केस में कोई ब्रांड हो तो आप डाल देना, मेरे में अनब्रांडेड है तो मैं एन एन ए करके चल रहा हूँ, ठीक है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, save and continue. Save and continue कर देंगे, आपका ये ग्रीन हो जाएगा, ठीक है। ग्रीन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको प्राइस डालना है। पहले क्या होता था, हम एक्सेल अपलोड करते थे, ये सारे प्रोसेस नहीं होते थे BOQ में। अब लेकिन पहले हमसे प्रोडक्ट में सिलेक्ट करवाता है, जैसे ये मेरी BOQ सिंगल एक प्रोडक्ट की है, जैसे मेरे में ये सिंगल एक प्रोडक्ट का है तो यहाँ पे एक बार मेरे से सिलेक्ट कराया। लेकिन होता है ना BOQ मैक्सिमम बनती है बंच प्रोडक्ट्स की, तो जितने भी प्रोडक्ट होंगे आपको एक एक करके हर एक प्रोडक्ट को सिलेक्ट करना होगा, हर एक प्रोडक्ट का मॉडल और एच एस एन कोड सारा एंटर करना होगा, उसके बाद यहाँ से कंटिन्यू करना होगा। मतलब मेरा ये एक का है, आपके में हो सकता है बंच प्रोडक्ट हो, तो यहाँ पे काफ़ी सारे प्रोडक्ट दिखाएगा, तो एक एक करके आप सब पे पार्टिसिपेट कर करके क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद सबका ब्रांड, मॉडल और H S N code enter करके कंटिन्यू करेंगे। तो मैंने यहाँ से कंटिन्यू किया। अब इसके बाद देखिए मेरे को यहाँ पे रेट डालना है, जो मेरे को BOQ में अपना रेट देना है। तो यहाँ पे मेरे को अपना रेट डालना है कि मैं क्या रेट कोट कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे अपना रेट कोट कर देता हूँ, ठीक है। ये मैंने रेट कोट कर दिया। इसके बाद save and encrypt, save and encrypt करने के बाद सबसे मेन आ जाता है यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स। डॉक्यूमेंट्स में ही सबसे ज़्यादा दिक्कत हो रही है, और कहाँ पे सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा इसमें आपको मेक इन इंडिया में यहाँ पे सबसे ज़्यादा दिक्कत हो रही है। तो पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन बताता हूँ मैं कैसे आपको करना है। दो स्टेप यहाँ से आप समझ गए, टेक्निकल कैसे करना है। टेक्निकल का प्रोसेस मैंने बता दिया आपको, पूरा चेंज हो गया है। पहले हम सिर्फ एक्सेल अपलोड कर देते थे, उससे हमारा टेक्निकल ऑटोमेटिकली सारा फिल हो जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब एक एक करके स्टेप आपको करना है। उसके बाद ऑफर प्राइस भी आपको मैनुअली यहाँ पे फिलअप करना पड़ेगा। पहले जैसे होता था वो ऑफर प्राइस भी एक्सेल से कैलकुलेट ले लेता था BOQ में, अब वो भी नहीं होता। अब आती है डॉक्यूमेंट्स अपलोड की बात, तो मैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट सारे अपलोड करके दिखा देता हूँ। और सबसे ज़्यादा जो दिक्कत आ रही है यहाँ पे आ रही है एम एम आई डॉक्यूमेंट्स में, यहाँ से किसी को आगे बढ़ने नहीं दे रहा बिड में, तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यहाँ पे होती है। तो इसका भी मैं आपको बताऊँगा। बाकी ये सारे डॉक्यूमेंट मैं एक एक करके अपलोड कर लेता हूँ। कंप्लीट इन डॉक्यूमेंट्स के बारे में समझना है, ये डॉक्यूमेंट्स होते क्या है, ये सारे डॉक्यूमेंट होते क्या है, किस सेक्शन में आपको कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, तो उसके लिए ऑलरेडी वीडियो बनी हुई है, आपको आई बटन पे उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख लेना। अभी मैं फ़िलहाल एक एक डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेता हूँ। जैसे कि मेरे को एक्सपीरियंस का करना है, तो एक्सपीरियंस में मैंने अपना एक्सपीरियंस का डॉक्यूमेंट लगा दिया। तो कई बार देखिए डॉक्यूमेंट अपलोड करते समय ना आपको इस टाइप का एरर भी दे देता है, आपकी फ़ाइल का साइज़ दस एम बी से कम होता है, फिर भी आपको ये एरर देता है, ये एरर दे देता है कि आप अपनी दस एम बी से कम की फ़ाइल का साइज़ अपलोड कीजिए। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सीधा गूगल पे जाइए, पीडीएफ फाइल साइज कंप्रेस यहाँ से कीजिए, ठीक है।
और ये कोई सा भी एक ले लीजिए, मैं इसको ले लेता हूँ यहाँ से। और यहाँ से अपनी पीडीएफ फाइल का साइज़ आप कंप्रेस करके दोबारा अपलोड कीजिए, वहाँ पे आपकी फ़ाइल जो है अपलोड हो जाएगी। जैसे मेरा ये एक्सपीरियंस वाले में एरर दे रहा था तो मैं क्या करूँगा, इसको कंप्रेस करूँगा फाइल साइज़ को। यहाँ से कंप्रेस पीडीएफ किया मैंने, कंप्रेस हो गई। अब यहाँ से मैंने डाउनलोड किया इसे। डाउनलोड करने के बाद दोबारा मैं अपने इस पर आ जाऊँगा सिस्टम पे, और यहाँ से आप दोबारा डॉक्यूमेंट अपलोड करके देखूँगा मैं। ठीक है, ये मेरा कंप्रेस्ड फाइल आ गया एक्सपीरियंस का, जो मैंने अभी कंप्रेस की। तो यहाँ से मेरा एक्सपीरियंस की कॉपी डाउनलोड होगी। अब मैं यहाँ से अपना पास्ट परफॉर्मेंस डाउनलोड करूँगा, अपलोड कर दूँगा। यहाँ से एक एक करके आप इस तरह से अपने सारे डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेना जो भी आपके हैं। ठीक है, ये मेरी बैलेंस शीट हो गई। मैं अभी यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट नहीं समझा रहा, ये सारे डॉक्यूमेंट क्या होते हैं, सारे डॉक्यूमेंट समझने हैं तो ऑलरेडी इसकी वीडियो बनी हुई है, वो वीडियो आप देख लेना, आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे E T C E T C हो गया, ओ ये ऑथराइजेशन सर्टिफिकेट हो गया, और B O Q compliance document, तो ये हो गया हमारा B O Q compliance document. तो इस तरह से ये सारे डॉक्यूमेंट हो गए। इसके बाद यहाँ से आपका एम एस एम ई कि आप एम एस एम ई में रजिस्टर्ड है तो यहाँ पे अपना M S M E certificate upload कर देना है आपको। मेरा M S M E certificate upload हो गया। इसके बाद देखिए सबसे मेन गेम जो आती है यहाँ पे एम एम आई पे, तो एम एम आई पे आपको क्या करना है, येस करना है। और ये देखिए मैं टू पे करके करूँगा और मान लीजिए मैं अपलोड करता हूँ मेक इन इंडिया, ये मैंने एम एम आई लिया और ये देखिए मैंने यहाँ पे अपलोड किया। अपलोड तो कर दिया, अपलोड करने के बाद यहाँ से मैं कंटिन्यू करूँगा तो यहाँ पे एरर दिया मुझे, only class one local supplier allow in M M I reverse bid. ठीक है, तो यहाँ पे क्या कह रहा है, क्लास टू वाले जो होते हैं, क्लास टू के लिए एम एम आई नहीं है, ये बिड नहीं है, क्लास वन वालों के लिए ये बिड है। बाकी मेक इन इंडिया है क्या, एम एम आई डॉक्यूमेंट होता क्या है, कैसे बनाया जाता है, इसको कंप्लीट समझना है। आप आई बटन पे वीडियो मिल जाएगा, वहाँ से आप वीडियो देख के वो पूरी वीडियो देख लेना, वहाँ से मेक इन इंडिया आपको समझ आ जाएगा। अभी मैं आपको यहाँ पे क्लास वन का बता रहा हूँ। यहाँ पे मेरे डॉक्यूमेंट ऑलरेडी प्रिपेयर है, तो यहाँ पे मैंने क्लास वन सेलेक्ट किया और इसके बाद मैंने अपना M M I document select किया। सेलेक्ट करने के बाद अपलोड, अपलोड कर दिया मैंने यहाँ से सेव, सेव करने के बाद कंटिन्यू, कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे सिंपली मैं अपने ओ टी पी से वेरीफाई करके ये मैंने किया ओ टी पी पे क्लिक और मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे ओ टी पी आ जाएगा। ओ टी पी डाल के मैं यहाँ से इस बिड को वेरीफाई कर दूंगा और फाइनली पार्टिसिपेट कर दूंगा। तो ये था पूरा प्रोसेस कैसे आपको BOQ bid participate करनी है आप पहले, और अब मैं काफ़ी प्रोसेस चेंज हो गया है BOQ bid participate करने में। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना मत भूलना। बाकी मिलते हैं किसी अगली वीडियो में किसी यूनिक कंटेंट के साथ।